Welcome to disabilities and associated subjects. मेरा नाम है सुरभि गुप्ता और आज हम इंटेलिजेंस और मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें जानेंगे, जिससे कि हमारे दिमाग में एक ब्लूप्रिंट रेडी हो जाए। जब हमसे कोई पूछे कि इंटेलिजेंस क्या है तो हम उनको बता सकें, उनको समझा सकें। कभी-कभी क्या होता है कि हमें पता होता है चीज़ें, लेकिन हमारे पास शब्द नहीं होते कि हम उन चीज़ों को किस तरीके से एक्सप्लेन करें, सामने वाले को कैसे बताएँ कि हाँ हमें ये चीज़ आती है। तो हम क्या करते हैं, हम एग्जाम्पल्स के थ्रू उसको समझाने की कोशिश करते हैं। अच्छा मेथड है एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाना, लेकिन हमें दोनों ही तरीके आने चाहिए, एग्जाम्पल के थ्रू भी और वर्ड्स भी हमारे पास होने चाहिए ताकि सामने वाला व्यक्ति हमारी बात को समझ सके। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर कीजिए। इसके अलावा हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स है जहाँ पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मेल आईडी में डॉट कॉम हाइड हो गया है तो फॉर मोर अपडेट्स। अब बात करते हैं इंटेलिजेंस की। जो ये वर्ड है वो लैटिन नाउन इंटेलिजेंसिया से डेराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है कॉम्प्रहेंड होना या परसीव करना किसी चीज़ को। एक ही वर्ड को कई तरीके से कहा जा सकता है, समझाया जा सकता है। सेम शब्द है, जैसे आपने देखा होगा पीके मूवी में वो बोलता है कि मुझे पता ही नहीं है, मुझे समझ नहीं आता कि अच्छा का मतलब होता क्या है। अगर आपने अच्छा को बहुत खींच के बोला है, यानी कि आप शकी हो, आपको शक हो रहा है किसी पर, या आप किसी को अलग तरीके से देख रहे हैं, तो जो अच्छा वर्ड है उसको किस भाव के साथ कहा जा रहा है, किस एक्सप्रेशन के साथ कहा जा रहा है, किस किस पिच के साथ कहा जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें भी मैटर करती हैं कॉम्प्रिहेंशन के लिए कि वो सामने वाला व्यक्ति क्या कहना चाहता है, क्या कह रहा है। तो ये सारी चीज़ें कॉम्प्रिहेंशन में आती हैं, यानी कि बोध होना किसी चीज़ का। परसीव का मतलब होता है कि वही कि किस तरीके से हम परसीव कर रहे हैं सामने वाले की इंटेंशन को, वो क्या कहना चाहता है। तो इंटेलिजेंस ये है, वो सिर्फ बाहरी रूप पे काम नहीं करता है, इंटेलिजेंस इंटरनल वर्क करता है, यानी कि सामने वाला जो कह रहा है क्या वो चीज़ मैच कर रही है उसके हाव भाव से, जो उसके अंदर जो इंटेंशन है उससे, उस चीज़ को समझना इंटेलिजेंस कहलाता है। इंटेलिजेंस को अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से डिफाइन किया है। कुछ कहते हैं कि कैपेसिटी ऑफ लॉजिक है, तार्किक, कुछ कहते हैं कि कैपेसिटी ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, चीज़ों को समझना, कोई कहता है self awareness, learning, emotional knowledge, reasoning, planning, creativity, और कुछ लोग कहते हैं कि क्रिटिकल थिंकिंग है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है। कुछ लोग कहते हैं कि इंटेलिजेंस जो है वो इन सब का सम अप है। तो डिफरेंट तरीके के लोगों ने डिफरेंट तरीके के अपने विचार दिए, लेकिन अगर हम कहें कि इंटेलिजेंस वाकई में है क्या, अगर कुछ शब्दों में बात की जाए तो इंटेलिजेंस क्या है हम जानते हैं। अगर आपसे किसी ने पूछ लिया कि इंटेलिजेंस क्या है, तो इंटेलिजेंस क्या है? Intelligence as the ability to learn, adjust and take right decision at the right time. यानी कि इंटेलिजेंस क्या है, एक एबिलिटी है लर्न करने की, एडजस्ट करने की चीज़ों को, और सही समय पे सही डिसीजन लेने की।
अगर कोई स्थिति आपके सामने आती है, है ना, कोई स्थिति आपके सामने आती है और आपने वहाँ कोई डिसीज़न लिया, मान लीजिए वो डिसीज़न आपका गलत हुआ, तो आपने वहाँ से क्या किया, लर्न किया चीज़ों को, है ना। उसके बाद सिमिलर ही सिचुएशन आपके आगे फर्दर आती है, भविष्य में फिर कभी आती है, तो आपने क्या किया, पहले वाले अनुभव से उसको लर्न किया, है ना, सीखा, एडजस्ट किया, और जो अब सिचुएशन सामने है भविष्य में, यानी कि अब जो सिचुएशन आपके सामने है जो पहले पहले जैसी ही सिमिलर है, तो आप क्या करेंगे, पहली वाली चीज़ों से लर्न करेंगे, फिर अब की जो सिचुएशन में उसमें डिसीजन मेकिंग अपनी सही करेंगे, है ना। तो क्या है, एबिलिटी टू लर्न। अच्छा, कुछ लोगों को यहाँ ये भी कन्फ्यूजन हो सकता है कि क्या जो इंटेलिजेंस है वो एबिलिटी है, वो सिर्फ लर्निंग और इंटेलिजेंस सेम है, अधिगम जिसको हम कहते हैं, लेकिन नहीं, जो बुद्धिमत्ता होती है वो सीखने से अलग होती है, अधिगम से अलग होती है। सीखना तथ्यों और सूचनाओं या क्षमताओं को बनाए रखने और भविष्य में उपयोग के लिए उन्हें याद करने में सक्षम होने के अधिनियम को संदर्भित करता है। यानी कि लर्निंग क्या है कि आपको कोई फॉर्मूला बता दिया गया, आपको कोई बात बता दी गई, लेकिन जब उसका हम जर्नलाइजेशन करते हैं, हम उसको लाइफ में फॉलो करते हैं, कहाँ पर उसको फॉलो करना चाहिए, कहाँ पर नहीं करना चाहिए, वो जो क्षमता होती है वो बुद्धिमत्ता होती है। लेकिन सीखना क्या होता है कि आपको सिर्फ बता दिया गया, आपने वो समझ लिया, अपने दिमाग में उसको रख लिया, फिट कर लिया। जैसे कि आपको बोला गया कि अगर कहीं दुख का माहौल होता है, कहीं शोक सभा होती है, तो आपको वहाँ शांत रहना चाहिए, दुख में शामिल होना चाहिए, आपको दूसरों की भावनाओं को जो उस समय दुखी हैं उनको समझना चाहिए। आपको सिर्फ एक स्टेटमेंट बता दिया गया कि इस तरीके की चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए, लेकिन जब सिचुएशन आई तब क्या आपने वहाँ पर उस चीज़ को फॉलो किया, वो इंटेलिजेंसी है। और इसके अलावा इंटेलिजेंसी शायद इससे भी कहीं ज़्यादा है, जो जैसे मैंने कहा कि डिसीजन मेकिंग, जब कोई सिचुएशन आपके सामने आती है, कोई परिस्थिति आपके सामने आती है, तो आप किस तरीके से डील करते हैं। मैं आपको इसका एक एग्जांपल बता देती हूँ कि एक लड़की थी जिसका वाइवा था, तो वो वाइवा देने गई, उसके साथ दूसरी एक लड़की और गई थी। तो टीचर ने क्या कहा कि क्वेश्चन पूछे, पहला क्वेश्चन उस दूसरी वाली लड़की से पूछा, तो लगातार उसको चार क्वेश्चन पूछे गए, तो उसने एक का भी जवाब नहीं दिया। जो दूसरी लड़की जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ, उससे कहा कि आप अब इसके आंसर बताइए। उस लड़की को पहले क्वेश्चन का आंसर नहीं आता था, तो उसको क्या करना चाहिए था, वो सेकंड से आंसर देना शुरू करती, या वो रैंडमली पहले थर्ड का देती, फोर्थ का देती, या फिर सेकंड का देती? नहीं, इस सब में से उसने कुछ नहीं किया। उसने क्या किया, उसने सीरीज़ को पलट दिया। उसने फोर्थ का आंसर पहले दिया, फिर थर्ड का दिया, फिर सेकंड का दिया, जो उसको बहुत अच्छे से आते थे। उसने क्या किया, फोर्थ को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा, टीचर को लगा कि हाँ आता है, थर्ड को किया, सेकंड को किया, जब तक वो फर्स्ट पे आती, टीचर ने कहा ठीक है ठीक है आपको आता है, हमें पता चल गया। कभी-कभी क्या होता है कि हमें चीज़ें नहीं आती है, लेकिन हम किस चीज़ से, किस तरीके से सिचुएशन को डील करते हैं, कैसे चीज़ों को मैनेज करते हैं, ये डिपेंड करता है हमारे विनर, विनर होने पे या फिर अ, हमारे सक्सेस हम हो जाते हैं। आना चाहिए उसको फर्स्ट क्वेश्चन भी, लेकिन उस वक्त नहीं आता था, तो उसने, उसने अपनी इंटेलिजेंस का उपयोग किया, उसने चीज़ों को इस तरीके से मोल्ड किया कि टीचर को लगा कि इसको ये भी आता होगा, ठीक है अब आप जाओ, तो उसके नंबर अच्छे आ गए। सेकंड वाली के नहीं, और उसकी जो फर्स्ट वाली थी उसके नहीं आए। तो ये है।
क्योंकि लर्निंग और हम बुद्धिमत्ता में बात कर रहे हैं तो लर्निंग क्या है कि स्टेटमेंट आपको बताया गया, आपने उसको दिमाग में रखा, लेकिन जब आपका जर्नलाइजेशन कर रहे हो, उसका सामान्यीकरण आप कर रहे हो अपनी रियल लाइफ में, तो किस तरीके से आप उसका प्रयोग कर रहे हो। ये जो व्यक्ति आपको दिख रहे हैं बहुत स्मार्ट व्यक्ति हैं ये, इनका जो नाम है वो है होवर्ड, ये ओ है, ठीक है, सेकंड नंबर पे ये पीएचडी बनाया है, गार्डनर, है ना, गार्डनर, एन ई आर है, ठीक है। इनका पूरा नाम है होवर्ड अर्ल गार्डनर, जिनका जन्म ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस में हुआ था और ये बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और इन्होंने मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी दी थी। आज इनकी उम्र सतहत्तर साल के ये हो चुके हैं। तो इन्होंने बताया कि जो एक व्यक्ति है, जो ह्यूमन है, ह्यूमन की इंटेलिजेंस को जब हम मेजर करते हैं तो उसको हम जर्नल कैटेगरी में नहीं रख सकते, यानी कि जर्नल इंटेलिजेंस को नहीं कह सकते हैं, उसको सिंगल इंटेलिजेंस में हम परिभाषित नहीं कर सकते, उसकी व्याख्या नहीं कर सकते। इन्होंने विरोध किया जो सिंगल इंटेलिजेंसी की बात करते हैं, जो जनरल इंटेलिजेंसी की बात करते हैं। इन्होंने बताया कि स्पेसिफिक मोडलिटी ऑफ इंटेलिजेंस होती है एक व्यक्ति में, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट तरीके के तौर तरीकों में इंटेलिजेंस पाई जा सकती है। इस प्रकार इन्होंने जो इंटेलिजेंस है उसको चा जो एट उसके टाइप बताए, जिसमें मैं सबसे पहले आपको लिंग्विस्टिक बताना पसंद करूँगी। इन्होंने कहा कि जो लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस है वो एक टाइप की ह्यूमन इंटेलिजेंस है जो कि रेस्पॉन्सिबल होती है एक व्यक्ति की जो लिंग्विस्टिक, जो लैंग्वेज से संबंधित जो कॉम्पिटेंसी होती है, उसकी जो एबिलिटी होती है, उसका जो टैलेंट होता है, उसका इसका जो स्किल होता है। लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंसी, लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस के अंतर्गत वो व्यक्ति आते हैं जिनके अंदर जिनके अंदर ज्ञान होता है सिंटैक्स का, सीमेंटिक्स का, प्रैग्मेटिक्स का। जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरीके से सेंटेंस फॉर्म किया जाता है, कि सब्जेक्ट है ना, वर्ब, ऑब्जेक्ट, किस तरीके से उसकी फ्रेमिंग की जाती है। सीमेंटिक का मतलब है अगर कोई वर्ड लिखा भी हुआ है, कोई सेंटेंस लिखा हुआ है, तो उसका भाव क्या है। जैसे कि एग्जांपल मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी दिया है कि काली घटा का घमंड घटा, तो दोनों ही वर्ड घटा घटा है, लेकिन उसका क्या है, पहला जो वर्ड है घटा, काली घटा, यानी कि जो बादलों की बात की जा रही है, फिर घमंड घटा, वहाँ पे उसका डिक्रीजमेंट की बात की जा रही है, उसका घमंड के घटने की बात की जा रही है। तो इसका कॉम्प्रिहेंशन होना किसी का, अंडरस्टैंडिंग होना किसी वर्ड की, तो ये सारी चीज़ें आती हैं। और प्रैग्मेटिक्स से मतलब है कि जो सोशल जो लैंग्वेज होती है, जैसे कि जो हम घर में भाषा का इस्तेमाल करते हैं वो अपनी सोसाइटी में नहीं करते, या फिर हम जो वर्किंग प्लेस होता है वहाँ पे नहीं करते, तो इस सब चीज़ों का ज्ञान होना और किस तरीके की भाषा इस्तेमाल की जानी चाहिए। जब आप एक अधिकारी से बात कर रहे हो तो आप किस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करोगे, जब आप अपने दोस्तों के साथ में हो तो किस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करोगे, तो ये लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंसी के अंतर्गत आता है। और जो ऐसे लोग होते हैं वो राइटर होते हैं, अच्छे लेक्चरर होते हैं, लॉयर होते हैं और लिरिसिस्ट होते हैं जो लिरिक्स लिखते हैं ना, सॉन्ग्स के जो सॉन्ग्स जो लिखते हैं लोग।
इसके बाद बात करते हैं मैथमेटिकल की, जिसको हम लॉजिकल मैथमेटिकल इंटेलिजेंस भी कहते हैं। ये जो बच्चे होते हैं ये मैथमेटिक्स में काफ़ी अच्छे होते हैं, लॉजिकल थिंकिंग होती है इनके पास, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग होती है इनके पास। और जैसे एक वर्ड बोलेंगे तो बोलेंगे कि प्ले विद द नंबर्स, जो कि उन्हें नंबर्स से खेलने में मज़े आते हैं, इंटरेस्ट आता है उनको। तो इस तरीके के लोगों में ये इंटेलिजेंसी पाई जाती है। नेचर नेचुरलिस्टिक की बात करते हैं तो इसमें नेचर से संबंधित व्यक्ति को बहुत ज्ञान होता है, उनको प्लांट्स के बारे में पता होता है, उनको नेचर से संबंधित से जो बर्ड्स होती हैं उनके बारे में पता होता है कि कौन सी किससे क्या डिफरेंस है, दो पेड़ों में क्या डिफरेंस है, मतलब काफ़ी ज़्यादा डीप नॉलेज वो लोग रखते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इंट्रा पर्सनल की, यानी कि जो इंटेलिजेंस होती है, यानी कि खुद में जो निहित चीज़ें होती हैं, यानी कि एक व्यक्ति जो उसकी खुद के अंदर जो एबिलिटी है उसको एनेबल कर सके, उनको जगा सके, खुद के बारे में, खुद को सेल्फ अवेयर कर सके अपने बारे में। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत स्मार्ट होते हैं लेकिन उनको अपनी एबिलिटीज़ के बारे में पता ही नहीं होता कि वो लोग क्या कर सकते हैं, उनके अंदर क्या क्या क्वालिटीज़ हैं। जैसे कोई होता है कि नॉर्मल सिंगिंग करता है लेकिन वो वाकई में बहुत अच्छा सिंगर होता है, लेकिन उसको पता ही नहीं होता। किसी ने अगर चांस दिया और अगर वो निखर गया तो बढ़िया है, लेकिन किसी किसी को नहीं पता होता। कभी कभी ऐसा भी होता है किसी किसी के अंदर क्वालिटी नहीं होती है फिर भी वो बहुत अवेयर होता है कि मैं ये कर सकता हूँ, है ना। तो लेकिन जिनके अंदर है वाकई में उनको अवेयरनेस होनी चाहिए। तो उसमें इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस आती है कि जो खुद के अंदर जो निहित चीज़ें हैं वो उसको जगा सके, उसको इनेबल कर सके, उसको वो बाहर ला सके, अपने अंदर जो चीज़ें निहित हैं। उसके बाद हम विजुअल की बात करते हैं। पहले हम इंटरा की अगर हमने बात की है तो इंटर की बात कर लेते हैं, यानी कि जो दूसरों में चीज़ें दूसरों में चीज़ें हैं, दूसरों की जो फीलिंग्स हैं उसको समझ सके। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति दुखी है तो आप उसके भाव को समझ सकें, अगर वो खुश है किसी चीज़ को लेके तो आप उसकी जो भावनाएँ हैं उनको समझ सकें। यानी कि इंटर, आपने देखा होगा नहीं, इंटर कास्ट बोलते हैं, यानी कि दूसरी। अगर आप इंट्रा और इंटर में कंफ्यूज होते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ सिंपल तरीका, हम नॉर्मल वर्ड बोलते हैं ना इंटर कास्ट, यानी कि दूसरा, दूसरी कास्ट में। तो इंटरपर्सनल का मतलब किसी दूसरे व्यक्ति की भावना को समझना, किसी दूसरे व्यक्ति की चीज़ों को समझना, और ये हेल्प करती है सोशल इंटरेक्शन में। अगर आप किसी व्यक्ति के भावों को नहीं समझेंगे, किसी व्यक्ति की बातों को नहीं समझेंगे, तो आप इंटरेक्ट कैसे कर पाएंगे उससे। अगर कोई व्यक्ति दुखी है और आप बहुत खुश होकर उससे बात कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप एंथुजियास्टिक हो, तो क्या वो आपसे खुद को कनेक्ट कर पाएगा? क्या आप उससे बात कर पाएंगे? क्या वो आपसे बात कर पाएगा? नहीं। तो इंट्रापर्सनल होना बहुत ज़रूरी है। आपने देखा होगा कि व्यक्ति दुखी है तो हमें भी उस लेवल पे थोड़ा सा उसको समझना होगा, फिर हम धीरे धीरे उसके स्टेप को बढ़ाकर खुशियों में कन्वर्ट कर सकते हैं या उसके जो मूवमेंट है, जो एनवायरनमेंट है, उसको बदल सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं विजुअल की, जिसको हम मतलब कि जिसमें हम बात करते हैं कि जिन लोगों को जिसके सामने सिचुएशन नहीं है, मतलब आपको एक स्ट्रक्चर दिखा गया, आप पहले से ही दिमाग में सारी चीज़ सोच सकते हो कि यहाँ पे क्या होना चाहिए हमें। आपने देखा होगा जो इंटीरियर डिज़ाइनर होते हैं, वो उनको सिर्फ एक बता दिया जाता है कि ये खाली प्लॉट पड़ा हुआ है यहाँ पे, सॉरी इंटीरियर डिज़ाइन की बात कर रहे हैं, तो आपको बता दिया जाता है कि एक मकान दिखा दिया गया और उन्होंने बता दिया कि यहाँ पे ये सामान रखा जाएगा, यहाँ पे ये सामान रखा जाएगा। और ये इंटीरियर डिज़ाइनिंग वाली हमारे आसपास के जो लोग होते हैं उनके अंदर भी पाई जाती है। आपने देखा होगा कोई आपके पड़ोस की आंटी या आपके परिवार का ही कोई मेंबर बता देता होगा कि इसको यहाँ सेट कीजिए, ये यहाँ अच्छा लगेगा, इसको यहाँ सेट कीजिए, या फिर ये सामान जब आएगा तो इसको यहाँ लगाया जाएगा, सोफ़ा यहाँ रखा जाएगा, बेड यहाँ रखा जाएगा, रूम खाली है लेकिन वो बता रहा है। तो ये सारी चीज़ें कि बिना चीज़ों के होते हुए भी चीज़ों को समझ लेना। अब जैसे पेंटर है, उसको एक वॉल दे दी गई पेंट करने के लिए, तो वो इमेजिन कर सकता है कि मुझे क्या पेंटिंग बनानी है और वो यहाँ पे आ सकती है नहीं आएगी। तो ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। म्यूज़िकल की बात करते हैं तो जिसके अंदर ये होता है उनको पिच है ना, और राइमिंग, टेक्सचर, टिम्बर, इन सारी चीज़ों की क्या होती है, सेंसिटिविटी होती है राइम्स की, वो पिच में डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं। तो ये सारी म्यूज़िक के बारे में मतलब नॉलेज होना जिनको, तो वो म्यूज़िकल इंटेलिजेंस के अंदर आता है। काइनेस्थेटिक की जब हम बात करते हैं तो हमारा मतलब होता है कि बॉडी से, काइनेस्थेटिक से मतलब होता है बॉडी से जितने भी जो एथलीट होते हैं, जो हाथ से गेम्स खेलते हैं, वो सारे लोग वो इसमें आते हैं। जैसे कि विराट कोहली है, उसको पता है इंटेलिजेंस क्या है उसकी, अगर सामने से बॉल किस तरीके से आ रही है तो किस तरीके से वो बैट घुमाएगा तब छक्का लगेगा। धोनी है जो, उसको पता है इस तरीके से दीपा करके जो एथलीट है हमारी, कर्माकर, दीपा कर्माकर आई थिंक मैं गलत नहीं हूँ तो, तो उनको भी पता है कि किस तरीके से मैं कहाँ कितना उन्होंने डिस्टेंस आंखों से मतलब मेज़र कर लिया कि मैं कैसे वर्क करूँगी, मेरा हाथ कैसे मूव करेगा तब मैं उसको क्रॉस कर पाऊँगी। तो ये सारी चीज़ें काइनेस्थेटिक के अंतर्गत आती हैं। मुझे लगता है कि सारी कंप्लीट हो गई हैं, सारी कवर हो गई हैं। तो इसी के साथ हमने एक ब्लूप्रिंट अपने दिमाग में रेडी कर लिया है कि मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी की जब हम बात करते हैं तो हम किस चीज़ों को जानते हैं, और जब हम इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो उसका मतलब हमारा किन चीज़ों से होता है। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thanks for listening. If you like the video please share. जय हिंद।